हेलो एवरीवन, मैं कमलेश और आप देख रहे हैं kamlesh soni life experience में आप सब लोगों का स्वागत है। जय श्री राम। और जैसा कि आप सब लोगों को पता ही है कि मैं रिलेशनशिप के ऊपर वीडियो और एडवाइस लेके आती रहती हूँ। कई वीडियो मैंने chanakya niti पे बनाए और आज भी मैं एक chanakya niti लेके आपके सामने आई हूँ। कुछ ऐसे पुरुष है और कुछ ऐसी स्त्रियां हैं जिनसे कभी भी दुश्मनी नहीं करना चाहिए। हमारी आदत होती है कि हम हर किसी से पंगा मोल ले लेते हैं, हर किसी से भिड़ जाते हैं। तो यहाँ पे आज मैं chanakya niti के अनुसार आपको बताऊंगी कि ऐसे किस व्यक्ति और ऐसी कौन सी स्त्री से आपको पंगा नहीं लेना चाहिए, अन्यथा आपको बहुत महंगा पड़ सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाली हूँ। हमेशा हमारे आसपास ऐसे लोग रहते हैं और हम ना समझी में गलती कर जाते हैं और बाद में हमारे जीवन में बहुत महंगा पड़ता है। तो चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करती हूँ। वीडियो देख के कोई भी क्वेश्चन आ रहा है, कोई भी डाउट्स आ रहा है तो सुबह सवा आठ बजे मुझसे फेसबुक पेज पे लाइव मिलना बिल्कुल भी ना भूले। आपके इंस्टेंट क्वेश्चन का हल मिलेगा, आपको लाइव आंसर दूंगी मैं, तो लाइव जुड़ना बिल्कुल भी ना भूले। चलिए फटाफट मैं स्टार्ट करती हूँ। नंबर वन, आपको जिससे दुश्मनी नहीं करना है, सहनशील व्यक्ति। सहनशील व्यक्ति ऐसा होता है कि हम उसके साथ कितना भी जुल्म कर जाएं, कितनी भी उसे प्रताड़ना दे दे, वह सहता रहता है, कभी उपतक नहीं करता है, क्योंकि उसके अंदर सहने की ताकत होती है। लेकिन हम उसकी कमजोरी का फायदा नहीं उठा सकते, वो उसकी खूबी है, उसकी कमजोरी नहीं है। अगर सहनशील व्यक्ति सहता है और चुप है तो ये उसकी ताकत है, उसके अंदर ये सहनशीलता है, उसके अंदर सहन करने की ताकत है। लेकिन जिस दिन उसका धैर्य टूटता है, जिस दिन उसका सहन करने की हिम्मत खत्म होती है, जिस दिन वो अपने आप में आ जाता है, उस दिन वो सब कुछ तहस नहस कर सकता है, वो फिर मरने और मारने से भी नहीं डरता है। तो ऐसे व्यक्ति अगर आपके पास है कि जो बहुत सारी चीज़ें सहते जा रहे हैं, कभी भी उनके साथ अत्याचार या दुश्मनी मोल लेने की कोशिश मत करिएगा, क्योंकि ऐसे ही लोग होते हैं जो ज़िंदगी में कुछ भी कर गुजरते हैं। समुद्र जैसे होते हैं कि शांत है जब तक तो शांत है, लेकिन अगर इनमें भूचाल आ गया ना तो उथल पुथल करके सब कुछ तबाह कर देते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें, कभी भी सहनशील व्यक्ति से दुश्मनी लेने की कोशिश ना करें। अगर वो सहनशील व्यक्ति है तो उसके साथ दोस्ती करें, मित्रता करें, उसके इस गुण का लाभ उठाएं, उसके साथ अच्छे से बर्ताव करें, मतलब कभी भी इन चीज़ों का फायदा उठाने की कोशिश ना करें। नंबर टू, ज्ञानी पुरुष। कभी भी ज्ञानी पुरुष से भी शत्रुता मोल नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ज्ञानी पुरुष तो ऐसे होते हैं जिनसे हमें ज्ञान लेने की ज़रूरत होती है, जिनसे हमें दोस्ती करने की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर आपने ज्ञानी पुरुष से दुश्मनी मोल ले ली ना, तो फिर हो गया कल्याण, क्योंकि ज्ञानी पुरुष कुछ भी कर सकते हैं, उनके अंदर जीवन को समझने की, ज़िंदगी को समझने की कला होती है और वो ज्ञानी होते हैं। तो ज्ञानियों से कभी भी पंगा मत लीजिएगा, गुरु बनाइए और उनके सदमार्ग पे चलने की कोशिश करिए, ना कि उनसे चिढ़ने की और दुश्मनी करने की जरूरत है। तो ये याद रखिएगा, कभी भी ज्ञानी व्यक्ति हो ना, उससे दुश्मनी मोल मत लीजिएगा, नहीं तो ये महंगा पड़ सकता है। नंबर थ्री, जो हम बात कर रहे थे कि स्त्रियों से भी दुश्मनी नहीं लेना चाहिए, तो वो कौन सी स्त्रियां हैं? नंबर थ्री, चरित्रहीन स्त्री।
अगर कोई चरित्रहीन स्त्री है तो उससे भी दुश्मनी लेना बहुत महंगा पड़ सकता है, क्योंकि वह तो चरित्रहीन है, उसे ना लोक लाज और लज्जा किसी चीज़ की परवाह नहीं है। लेकिन अगर आपने उसे छेड़ दिया या उससे दुश्मनी मोल ले ली तो समझ लीजिए कि आपका हो गया कल्याण, क्योंकि जो वो करेगी ना तो उसका नुकसान कम होगा और आपका नुकसान ज़्यादा होगा, क्योंकि आपको समाज में रहना है, आपको इज्जत से रहना है, आपको अपनी फैमिली को संभालना है। तो अगर चरित्रहीन औरतों की संगति में है तो कभी भी उनसे दुश्मनी लेने की ज़रूरत नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, क्योंकि उनका तो चरित्र वैसे ही खराब है, उनका आप कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे, लेकिन आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। हमेशा याद रखिए, इनसे हमेशा अच्छे से पेश आए, नहीं तो इनसे दूर ही रहे। कभी भी चरित्रहीन स्त्री के मुंह मत लगे, नहीं तो आपने कई जगह देखा होगा कि इसका परिणाम क्या होता है, वो कुछ भी कर सकती है। चरित्रहीन स्त्रियां किसी भी हद तक जा सकती है। एक कहावत बनी है कि उस, पुरुष का भाग्य और स्त्री का चरित्र नहीं जाना जा सकता, नहीं समझा जा सकता। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, कभी भी चरित्रहीन स्त्री के मुंह लगने की या उससे दुश्मनी करने की मत सोचिएगा, नहीं तो आपका जीवन नष्ट हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। तो ये कुछ बातें थी जो chanakya niti के अनुसार थी, और चाणक्य जी ने सतर्क किया है कि दो पुरुष और एक ऐसी स्त्री के मुंह बिल्कुल भी नहीं लगना है, बिल्कुल भी इनसे दुश्मनी नहीं करना है, जहां तक हो सके तो इनसे दूर रहना है, इनसे कट के रहिए, चरित्रहीन स्त्रियों के ज़्यादा संपर्क में मत रहिए। और ज्ञानी पुरुष और जो साहसी व्यक्ति है ऐसा उससे मित्रवत व्यवहार कीजिए, उससे भी दुश्मनी करने की जरूरत नहीं, वो कभी भी आपको नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये जो चीज़ें मैंने आपको यहाँ बताई हैं इन्हें अपने जीवन में धारण करेंगे। देखिए, चीज़ें बताने से और सुनने से कोई फर्क नहीं पड़ता, जब हम उन्हें अपने आचरण में अपनाते हैं तो हमारी ज़िंदगी बदलती है। तो वास्तव में अगर आप ज़िंदगी का महत्व समझते हैं और ज़िंदगी को आनंद में जीना चाहते हैं, जितने वीडियो मैं यहाँ बनाती हूँ उन्हें जरूर देखा करिए और हो सके तो अपने ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करिए। वीडियो अगर हेल्पफुल रहा तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर इस वीडियो के माध्यम से आप मेरे यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज पे पहली बार आए हैं तो पेज को फॉलो करें, स्टार देके हमें सपोर्ट करें, साथ में हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नई जानकारी के साथ, तब तक आप सब लोगों को जय श्री राम।